हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मधु। आज मैं बनाने जा रही हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल मटर मशरूम। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टेस्टी रेसिपी है। और अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए पहले हम इंग्रेडिएंट्स नोट कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे 400 ग्राम मशरूम लिया है। मशरूम को अच्छी तरह से धो करके इस तरह से काट लिया है। यहाँ पर मैंने फ्रोज़न मटर लिया है करीब डेढ़ कप, साबुत जीरा एक छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच, जीरा पाउडर आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच, गरम मसाला पाउडर एक छोटी चम्मच। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को चॉप कर लिया है। दो मीडियम साइज़ के प्याज को लंबे पतले स्लाइसेस में काट लिया है इस तरह से। आधा कप चॉप किया हुआ धनिया पत्ता, सात से आठ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक को छोटे टुकड़े में काट लिया है। एक छोटे प्याज को चार हिस्से में काट कर रखा है, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। दो इलायची लिया है मैंने, इसको बीच में से खोल लिया है इस तरह से। एक दालचीनी का टुकड़ा, एक या दो तेज पत्ते। कुकिंग के लिए हम रिफाइंड तेल का यूज़ करेंगे और स्वाद अनुसार नमक लेंगे। चलिए कुकिंग करना स्टार्ट करते हैं। पहले हम एक बड़ी चम्मच तेल गरम करेंगे और इसमें हम मशरूम डाल करके एक मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे। एक मिनट बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। नमक डालने के बाद मशरूम में से काफ़ी मॉइस्चर निकलता है और इसके लिए हम मशरूम को तीन मिनट के लिए ढक कर के पकाएँगे और बीच-बीच में हम इसको खोल करके एक बार पलटाते रहेंगे। तब तक मशरूम में से काफ़ी पानी निकल आता है। देखिए तीन मिनट हो चुके हैं, मशरूम में से काफ़ी मॉइस्चर निकला है। अभी इस मॉइस्चर या पानी को हमें फेंकना नहीं है, बाद में हम इसको करी में यूज़ करेंगे। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके पानी के साथ ही मशरूम को हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अभी हम दो बड़े चम्मच तेल और गरम करेंगे। इसमें हम खड़े गरम मसाले डाल देंगे। पहले दालचीनी, इलायची और एक तेज़पत्ता डालेंगे इसमें।
जब गरम मसालों में से खुशबू आने लगे तब हम इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा अभी क्रैकल करना स्टार्ट कर रहा है। अभी हम इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे और प्याज को अच्छी तरह से भुनेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए, हम इसको भुनते रहेंगे। दूसरी तरफ जब तक प्याज हमारा भुनता है, हम एक चटनी जार में अदरक और लहसुन डाल करके पीस के इसका एक पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए मेरा पेस्ट रेडी हो गया है। इस अदरक लहसुन के पेस्ट को हम प्याज में डालेंगे। प्याज अभी अच्छी तरह से भुन चुका है और उसके बाद मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। एक मिनट बाद हम इसमें टमाटो डालेंगे। टमाटर डालने के बाद इसके ऊपर हम हल्दी पाउडर और करी के हिसाब से नमक डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको ढक कर के हम एक मिनट तक पकाएँगे ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। एक मिनट बाद हम खोल करके चेक करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। टमाटर काफ़ी गल गया है। अभी हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और साथ में लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अच्छी तरह से हम इसको मिक्स करेंगे। मसाले को एक मिनट तक भुनेंगे अच्छे से। अभी हम इसमें मशरूम डाल देंगे और मशरूम से जो पानी निकला हुआ था उसको आप फेंकेंगे नहीं, आप इसको भी यूज़ करें। साथ में हम थोड़ा पानी और डालेंगे ग्रेवी के लिए। मैं आधा ग्लास पानी और डाल रही हूँ इसमें। आप अपने हिसाब से ग्रेवी जितना आप चाहते हैं कम या ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। अभी करी को ढक करके थोड़ा सा उबलने तक पकाएँगे एक मिनट। एक मिनट बाद जब करी उबलने लगे तब हम इसमें मटर डाल देंगे। मैंने यहाँ पे फ्रोज़न मटर लिया है तो इसको मैं थोड़ा लेट में डाल रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ करें तो थोड़ा पहले भी इसको डाल सकते हैं। ढक करके हम इसको पाँच मिनट तक पकाएँगे मीडियम फ्लेम में। पाँच मिनट बाद हम इसमें वो कटे हुए प्याज डाल देंगे और साथ में हम गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। करी को हमें दो मिनट तक और पकाना है।
दो मिनट बाद हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी मटर मशरूम करी अभी रेडी हो गई है। इसको आप रोटी पराठा नान के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।